हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ठंडियों के लिए स्पेशल हरे मटर के पराठे बनाना सिखाऊँगी। ठंडियों में पराठे खाने का बहुत ही टेस्टी लगता है गर्मा गर्म और ये झटपट बनने वाला हरे मटर का पराठा बनाएँगे। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सबसे पहले 2 कप हरे मटर को ले लेना है, या यहाँ पे हमने फ्रेश दाने लेने हैं। उसके बाद हमें एक मिक्सर जार के अंदर सारे हरे मटर के दाने इसके अंदर ऐड कर देने हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे हरे मटर के दाने मिक्सर जार के अंदर ऐड कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। आप चाहे तो चॉपर में भी उसको क्रश कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें लेनी है green chilli. तो मैंने यहाँ पे हरी मिर्च ली है 2 से 3, आप, आपको जितना तीखा पसंद है उस हिसाब से ले लीजिए। यहाँ पे हमें हरी मिर्ची ऐड करनी है। हमने थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और 4 से 5 यहाँ पे लहसुन की कलियाँ ऐड कर दी है। उसके बाद यहाँ पे धनिया पत्ते ऐड करेंगे करीब आधा कप जितना, और उसको अभी हमें क्रश कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने मिक्सर जार के अंदर चला लिया है, आप देखेंगे बहुत ही अच्छे से इसका जो पेस्ट है वो बनके तैयार हो चुका है। एकदम बारीक नहीं करना है, हल्का सा दरदरा रखना है। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे से दरदरा हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। बस तो अभी हमें उसको निकाल देना है। एक पैन को गरम करना है, उसके अंदर हम ऐड करेंगे 2 बड़े चम्मच जितना ऑयल। उसके बाद अभी हमें ऐड करना है जो हमने पेस्ट क्रश करके रखी है वो सारी इसके अंदर ऐड कर देनी है। उसके बाद उसको हमें भुनना है करीब 5 से 6 मिनट के लिए। तो यहाँ पे सारी मैंने पेस्ट को ऐड कर दी है। अच्छे से ऐसे ही भुनेंगे। अगर आपको इस समय पानी लग रहा है लेकिन वो जैसे ही भुनते जाएगा वो अच्छे से ड्राई हो जाएगा। तो बस इसके अंदर आप चाहे तो आलू थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है, ये ऐसे ही बहुत ही टेस्टी लगती है। तो बस उसको ऐसे ही उसको चलाते रहना है। 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। अभी हम इसके अंदर मसाले करेंगे। तो यहाँ पे नमक स्वाद अनुसार ऐड कर देना है। धनिया पाउडर मैंने यहाँ पे धनिया और जीरा पाउडर ऐड कर दिया है। 1 चम्मच यहाँ पे Aaam chur powder को ऐड कर देना है और थोड़ा सा garam masala भी ऐड कर देना है, इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। और थोड़ी सी काली मिर्च को भी ऐड कर देनी है। तो यहाँ पे मैंने काली मिर्च ऐड कर दी है। अभी मसालों को अच्छे से मिक्स करना है, पकाना है जब तक ये अच्छे से ड्राई ना हो जाए। आप अपने मनपसंद के कोई भी मसाले और ऐड करना चाहें तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, लेकिन इतने ही मसालों में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। यहाँ पे ये अच्छे से भुन गया है, आप देखेंगे बहुत ही अच्छे से ये ड्राई हो चुका है। तो बस हमारा ये परफेक्ट मिश्रण तैयार हो चुका है। इसके अंदर आप स्टफिंग के लिए थोड़ा सा आलू घिस के ऐड कर सकते हैं बॉयल वाला, लेकिन ये ऐसे ही ठंडा होगा तो बहुत ही अच्छे से बेलेगा, नहीं ड्राई होगा। तो ये अच्छे से अच्छे से पराठा के अंदर जो हमारा है वो अच्छे से हो जाता है सेट। तो बस अभी मैं गैस को बंद कर दूंगी। यहाँ पे मैंने पराठा का आटा पहले ही लगा लेता है। नॉर्मल हम फुल्का रोटी के लिए जो आटा लगाते हैं बस वैसे ही आटा मैंने लिया है।
तो आप ऐसे ही आटा गूंद लीजिए। बस यहाँ पे मैं आटे को ले लूँगी। यहाँ से छोटी सी हमें लोई ले लेनी है, यानी कि पेंडा सा हल्का ले लेंगे। उसको स्टफिंग करेंगे। स्टफिंग के लिए अच्छे से आपको यहाँ पे कटोरी जैसा शेप देना है ताकि जो स्टफिंग है वो अच्छे से इसके अंदर समा जाए। तो यहाँ पे मैंने हल्का सा डस्टिंग के लिए आटा इसके अंदर ऐड कर दिया है। दो बड़े चम्मच स्टफिंग ऐड कर देंगे और उसको पोटली जैसा प्रेस करके जाएँगे और ऊपर लेते जाएँगे ताकि ये पोटली जैसा हो जाए, ताकि हमारा जो पराठा है वो बिल्कुल ना टूटे बेलते समय। तो आपको ऐसे ही उसको करना है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से उसको रोल कर दिया है। बस ऊपर से डस्टिंग के लिए आटा ले लेंगे और पराठा को बेल देंगे। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे से पराठा बेल चुका है, आप देखेंगे। जो हमने हरे मटर की स्टफिंग भरी है, देखेंगे आप पराठा के अंदर इक्वली स्प्रेड हुई, यानी कि अच्छे से हमारी स्टफिंग हुई है। बस ऐसे ही आपको पराठा को बेल लेना है और सेकते जाना है। तो यहाँ पे तवा ऑलरेडी मैंने गरम करने के लिए रख दिया है। आप देखेंगे पराठा बहुत ही अच्छा दिख रहा है। खाने में भी ये इतना ही टेस्टी लगता है। हमें ये पराठा को घी से सेकेंगे, आप चाहे तो ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। हल्का सा हमें हो जाने के बाद हमें उसको पलटा देना है, पलटा देना है। आप देखेंगे नीचे से भी ये सेकने लगा है। तो बस दोनों तरफ से ये सेकना स्टार्ट हो चुका है। अभी हम घी लगा लेंगे और अच्छे से उसको करारा होने तक उसको सेकना है। तो यहाँ पे मैं अच्छे से उसको ग्रीस स्प्रेड करने के बाद अच्छे से उसको दो से सेकंड के लिए सेक लूँगी। गैस की आँच यहाँ पे मीडियम करेंगे। यहाँ पे देखेंगे फूले फूले पराठे बनके तैयार हो जाते हैं। ठंडियों में बच्चों को आप टिफ़िन बॉक्स में ये पराठे दे सकते हैं और नाश्ते में तो ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो आप भी ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। गर्मा गर्म परोठा बनके तैयार हो चुका है। आप इसे बटर लगा के सर्व कीजिए, ग्रीन चटनी के साथ, अचार के साथ, हरी मिर्च के साथ सर्व कर सकते हैं और दही के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।